टिक टॉक एक ऐसा एप जिसे कि आज लगवग हर भारत्या पसंद करता है जिसमें कि कई लोग तो इस पर अपनी वीडियोस बनाना पसंद करते हैं तो वहीं कई लोग इस पर दूसरों की वीडियोस को देखकर अपना टाइम बिताना पसंद करते हैं और दोस्तों अगर हम बात करें टिक टॉक के क्रेटर्स की तो वो आज केवल टिक टॉक तक की सीमित नहीं है बलकि वे इस पर वीडियोस बना के आज पूरे दुनिया में फेमस हो चुके हैं और आज टिक टॉक पे जो जितना जादा फेमस है आज उसकी उतनी जादा ही कमाई है दोस्तों हम में से बहुत सारे लोग ये भी जानना चाहते होंगे कि आगर टिक टॉक से ये क्रेटर्स कितना पैसा कमाते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे ही इंडिया के टॉप 10 टिक टॉक से सबसे ज़्यादा कमाई करते हैं दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूँ एक टिक टॉक वीडियो क्रेटर अपनी वीडियो से एक भी पैसा नहीं कमाता उसकी जितनी भी कमाई होती है वो सब उसकी फैन फॉलिंग पे डिपेंड करती है और एक टिक टॉकर पैसे कमाता है स्पॉंसर्शिप्स, फोटो शूट और परमोसंस करके तो दोस्तों अब बात करते हैं उन स्टार्ड्स की तो इस लिस्ट में नमबर टैन पर है फैज वलॉज फैज वलॉज ने अपनी बहतरीन वीडियो से आज इंडिया में अपना एक बहुत अच्छा फैन बेस बना लिया है और इसके साथ साथ ये टीम जीरो सेवन का भी हिस्सा है जो कि पूरे टिक टॉक पे बहुत ज्यादा फेमस है और दोस्तों वहीं अगर हम बात करें इनकी कमाई की तो इनकी एक महीने की कमाई करीब 4 लाग रुपे है तो दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 9 की तो नमबर 9 पर है आसिका भाटिया आसिका भाटिया ने अपनी करियर की सुरुआत तो टेलिविजन से की लेकिन इने सक्सेस मिली टिक टॉक से क्योंकि ये TikTok पर बहुत ही बहतरीन वीडियोस बनाती हैं जिसके चलते कि आज इनके लाखो फैंस हैं और दोस्तों वही अगर बात करें इनकी कमाई की तो इनकी एक महेने की कमाई करीब साड़े चार लाख रुपे है दोस्तों अब बात करते हैं नमबर आठ की तो नमबर आठ पे है एक टिक टॉक का जाना माना चहरा अधनान सेख अधनान सेख वो नाम है जिसने अपनी टीम 07 में सबसे पहले टिक टॉक वीडियोस बनानी शुरू की थी और आज अपनी महनत के दम पर ये वहां के खड़े हो चुके हैं जहांकि इनके करोडो फैंस हैं और दोस्तों वहीं अगर हम बात करें इनकी कमाई की तो ये एक महिने में करीब 5 लाग रुपे कमा लेते हैं दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 7 की तो नमबर साथ पे है हरियाना का एक उबरता हुआ चहरा मंजूल खटर का दोस्तों मंजूल खटर पूरे टिक टॉक में सबसे पुराने क्रियेटर्स में से एक है जिन्होंने की यहां तक पहुँचने के लिए खूब जादा मेहनत की है और आज इनकी टिक टॉक के साथ साथ बाकी और सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी खूब जादा फैन फालोइंग है और दोस्तों वहीं अगर बात करें इनकी कमाई की तो ये एक महीने में करीब 6 लाग रुपे कमाते हैं दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 6 की तो नमबर 6 पर है एक टिक टॉक का जानमाना चेहरा गरीमा चौरसिया का दोस्तों गरीमा चौरसिया को सफलता मिलनी सुरू हुई इनके एक वाइरल डांस से जहां से कि इन्होंने अपने डांस और अपनी वीडियोस पे खुब जादा फोकस किया और आज ये यहां आके खड़ी हो गई है दोस्तों आज गरीमा चौरसिया को टिक टॉक पे एक करोड से भी जादा लोग फॉलो करते हैं और वहीं अगर इनकी मन्तली इंकम की बात की जाए तो ये आठ लाग रुपे कमाती है दोस्तों अब बात करते हैं नमबर फाइफ की तो नमबर फाइफ पर है आज इंडिया में खुब जादा फेमस हो चुके हसने खान दोस्तों हसनेन खान ने अपना टिक टॉक कारियर अपने दोस्तों के कहने पर सुरू किया था और आज हाल कुछ यूँ है कि ये पूरे इंडिया में टॉप टिक टॉक स्टार्ज की लिष्ट में घिने जाते हैं और वहीं अगर हम बात करें इनकी कमाई की तो ये एक महीने के साड़े 8 लाग रुपे कमाते हैं दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 4 की तो नमबर 4 पर है एक टिक टॉक का जानमाना चहरा आवेज दरबार का आवेज दरबार ने यहां तक पहुचने के लिए टिक टॉक पे खूब ज़ादा मेहनत की है जिसके बाद की ओडियन्स ने भी इन्हें खूब ज़ादा प्यार दिया और आज ये यहां पहुच चुके हैं और आज इन्हें टिक टॉक और इंस्टाग्राम पे करोडो की तादात में फॉलो किया जाता है और दोस्तों अगर हम बात करें आवेज दरबार की कमाई की तो ये एक महिने में करीब 15 लाख रुपे कमाते हैं तो दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 3 की तो नमबर 3 पर है सभी की चाहीती और एक मश्हूर टीवी एक्ट्रेस अवनीत कौर दोस्तों अवनीत कौर टिक टॉक के साथ साथ आज टीवी जगत में भी खूब जादा फेमस है जहांकि इन्हें टिक टॉक पे तो करोडो की तादात में फॉलो किया ही जाता है और जो लोग टिक टॉक नहीं चलाते आज वो इनके टीवी सीरियल्स के जरिये इन्हें फॉलो करते हैं और दोस्तों अगर हम बात करें अवनीत कौर की कमाई की तो ये एक महीने में करीब 18 लाग रुपे कमाती है दोस्तों अब बात करते हैं नमबर 2 की तो नमबर 2 पर है एक मशूर इस्टार जन्नत जुबेर दोस्तों जन्नत जुबेर एक मशूर मॉडल और एक टीवी एक्टरस है जहांकि इन्हें टीवी जगत से तो खूब जादा फैन फॉलेंग मिली ही और साथिसाथ टिक टॉक और इस्टाग्राम से भी इने करोडो की ताजाज में फॉलो किया गया और दोस्तों केवल इतना ही नहीं बलकि जन्नत जुबेर पूरे इंडिया में टॉप टिक टॉक स्टार्ड की लिस्ट में गिनी जाती है और वहीं अगर बात करें इनकी कमाई की तो ये एक महीने में करीब 25 लाग रुपे कमाती है तो दोस्तों अब बात करते हैं नमबर वन की तो नमबर वन पे है मिस्टर फैजू दोस्तों फैजू टीम 07 का हिस्सा है जो की पूरे टिक टॉक पे सबसे ज़्यादा फेमस है दोस्तों आज इन्हें टिक टॉक के साथ साथ इंस्टाग्राम पे भी करोडो की तादात में लोग फॉलो कर रहे हैं और दोस्तों अगर हम बात करें मिस्टर फैजू की एक महीनी की कमाई की तो ये करीब 30 लाग रुपे कमाते हैं तो दोस्तों ये थी कुछ इंडिया के टॉप 10 टिक टॉक स्टार्स की इंकम दोस्तों आपका इन समय से कौन फैवरिट टिक टॉक स्टार है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं